Radhe Radhe Sri Harivansh. आइए आज की लीला में प्रवेश करें। हमारी लीला चल रही थी, कहाँ कहूँ सखी उन नयनन की बात। हमने कल किया था, जो तुझे चाहिए वही कह सुगना, वह उत्साहपूर्वक बोले, यहाँ तक। अब इसके आगे। <clears throat> कुंवरजू, मेरे कांपते हाथ उनके चरणों की ओर बढ़े। चरणों को भुजाओं से बांधकर उन पर सिर धरते हुए मैंने कहा, मेरा मन तुम में ही रमा है, क्षण भर भी इधर उधर ना हो। मेरा मन तुम में ही रमा करे, क्षण भर भी इधर उधर ना हो। तुम्हारे दर्शन हो कि ना हो, तुम मिल मिलो कि ना मिलो, पर मैं तुमसे मिली रहूँ। तुम्हारी ये कमल पत्र सी अखियाँ सदा ऐसे ही हिय में गड़ी कसकती रहें। ये घाव कभी पूरे नहीं, आँखें कभी सूखे नहीं। जैसे बिजली चमकी हो, ऐसे ही कुंवरजू ने मुझे हृदय से लगा लिया। उस आनंद को संभाल सके ऐसा कौन है संसार में। मैं अचेत हो गई। चेत आया तब वह गीले पीत पट से मेरा मुख पोंछ रहे थे। सुगना, उनकी वह सुंदर आँखें भरी भरी लगी। उन्होंने कांपते कंठ स्वर से पुकारा। मैं एकदम उठ बैठी। क्या हुआ? उन्होंने मेरा मुख अपने हाथों में ले लिया। सुगना, तूने मुझे अपना दास बना लिया। ये क्या कहते हैं स्वामी? तुम तुम कौन हो ये तुम्हारी कृपा से ही मैं जान पाई हूँ। कहाँ तुम और कहाँ मैं मूर्ख बिलनी। दासी मैं तुम्हारी जन्म जन्म की। ऐसी अनीति मत करो मोहन। एक बार और कह सुगना। मोहन, मेरे नेत्र झुक गए। बावरी, मैं जात पात ऊंच नीच बुद्धिमान और मूर्ख नहीं देखता। मुझे तो प्रेम का नाता ही बाता है। इस रज्जु से तूने जकड़ कर बाँध लिया है मुझे। इसी से तू मेरी है और मैं तेरा, हम न्यारे नहीं। मैं क्या कहती, एक अज्ञ बिलनी क्षण भर के सानिध्य से क्या से क्या हो गई। जो ज्ञान ऋषि मुनि हजारों वर्ष तपस्या करके पाते हैं, वह बिना कुछ किए सुगना पा गई। इस पर।
पर इसका भी क्या करेगी सुगना? इसका इस कंकड़ से अधिक मूल्य नहीं मेरे पास। मेरा धन तो तुम हो मेरे प्राण, मुझे गरीबनी बनाकर मत छोड़ जाना। उनके सखा हैं, बाबा मैया और घर गाँव हैं। वे उनके समीप गए कि नहीं, मैं नहीं जानती। मुझे तो यही ज्ञात है कि वह दिन रात मेरे ही साथ लगे रहते हैं। इसी के साथ मैं वाणी को विराम देती हूँ, क्योंकि ये लीला यहीं पे समाप्त है। कल हम कुछ नई लीलाएँ और शुरू करेंगे, शायद मीरा जी की। ये अब Sri Ji जाने, Sri Ji के हाथ है। कल देखेंगे क्या शुरू करवाना चाहती हैं वो। तब तक के लिए राधे राधे, Sri Harivansh.